मुझफर पुर्जिले के बंदरा पर्खंशेत्र में मानसून की दूसरी बरसात के दौरान हुई बारिस से पर्खंड के खनुआ सक्री के उटसा मुखपत में सक्री गाउं में हाल के साल में बनी मुख सरक बीच में ही धस गया है धसान असल पर तकरीबन आठ से दस फिट में आधे सरक में दरार आ गया है यह दरार कई टुकरों में है और बठती ही जा रही है सरक के नीचे का मिटी धस गया है जिसके कारण से यहां वहनों का परिचालन ख़तरनाक हो सकता है गरामिनों ने बताया कि चुकर इस सरक के निर्मान के समय ही सरक निर्मान कार्ज की गुनवत्ता पर गरामिनों की दोरा इतराज जताये गये थे गुनवत्ता को लेकर सवाल उठाये गये थे निर्मान के समय में सरक के दोनों किनारों में फ्लेंक नहीं बनाये गये थे जिसके कारण से बरसाथ के वज़त से रेन कट के स्थिती बनी है नीचे से मिट्टी कट कर किनारी के गड़ों में चला गया है लिहाजा सरक में दरार आ गया है सरक धस गए है इस होकर भारी बाहनों के परिचालन के दोरान बरे एवं जानलेवा हासों की आसंका बढ़ गई है छोटे बाहनों के परिचालन के दोरान भी आसंका बनी रह रही है जाने अन जाने में हाँ कभी भी दुरगट न हो सकती है ग्यात हो कि या सरक जिले एवं बंदरा परखन के पूरवी एवं अंतिम बॉर्डर छेतर के नजदे की गाउं के लिए आतियन तूपी होगी है मुझज़फरपुर से A2G News Live के लिए दीपक कुमार तीवारीक रिपोर्ट